बच्चों, आज का हमारा विषय, हमारा टॉपिक है सिंधु घाटी सभ्यता की कला, लिपि और विज्ञान का अध्ययन करना। कला, लिपि और विज्ञान। सबसे पहले आप चित्रों की ओर ध्यान दीजिए। आप देख रहे हैं बेल की आकृति, दिख रही है? बेल की आकृति है ये। फिर है नृत्य की कांस्य की मूर्ति, ये कांस्य की मूर्ति है और इसमें नृत्य की जो नाचने वाली है उसकी आकृति है, ना, नाचते हुए इसका शेप देख रहे हैं आप। उसके अलावा मोहर पर स्वस्तिक का चिन्ह है मोहर पर, ठीक है। फिर आप देखिए मृण मूर्ति मोहनजोदड़ो से जो मिली है वो। उसके अलावा मृद पात्र, मिट्टी के पात्र आप देख सकते हैं। फिर आप नीचे देखिए सिंधु घाटी सभ्यता की मोहरें हैं, इन पर आप देख रहे हैं हाथी के चिन्ह वगैरह बने हुए हैं, अलग अलग जानवरों के चिन्ह बने हुए हैं। फिर आप देख सकते हैं सिंधु घाटी में जो लिपि है, लिपि देख रहे हैं आप, भाषा धोलावीरा के अंदर ये आपको मिली है। तो इस प्रकार कला विज्ञान के बारे में भी, लिपि के बारे में हम सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में वर्णन पढ़ेंगे। यहाँ की सभ्यता से प्राप्त अवशेषों में पत्थर की मूर्तियाँ, मणके, क्या क्या मिले हैं? पत्थर की मूर्तियाँ मिली है, मणके, मृदभांड, मिट्टी के बर्तन, मुहरे, कांसे की मूर्तियाँ, पात्र यहाँ की कला के उत्कृष्ट प्रमाण हैं। ठीक है, यहाँ से शेल खड़ी की योगी की मूर्ति बहुत इंपॉर्टेंट है। ये शेल खड़ी की योगी की मूर्ति मिली है सिंधु घाटी सभ्यता से, शेल खड़ी की योगी मूर्ति मिली है। फिर उसके बाद इम्पोर्टेंट है ये नर्तकी की कांसे की मूर्ति, मिट्टी, कांसे की और मिट्टी की दोनों की मूर्तियाँ मिली है नर्तकी की मोहनजोदड़ो से। कांसे की जो मूर्ति मिली है आप देख रहे हैं, ये ये कांसे की मूर्ति जो है ये साढ़े ग्यारह सेंटीमीटर की है। मृण मूर्तियों का विशाल भंडार उस समय विकसित मूर्तिकला का प्रतीक था। उसके अलावा आप देख सकते हैं कुबड़दार बेल मूर्तिकला की कला का प्रतीक है। तो ये आपका कुबड़दार बेल है जो मूर्तिकला की कला का प्रतीक है। मोहरों पर किए गए चित्रण से हमारे यहाँ के निवासियों की चित्रकला के प्रति रुचि का पता चलता है कि कितने अच्छे वो चित्रकार रहे होंगे। ये जो आप कलाकारी देख रहे हैं ना, ये सब कलाकारी से पता चलता है कि यहाँ के जो कलाकार है वो कितने चित्रों के प्रति कितनी उनकी अच्छी जानकारी होगी। इस सभ्यता से जो मोहरें प्राप्त हुई है उसके आगे के भाग में जो मोहरें प्राप्त हुई है अग्रभाग में पशु का चित्र अंकन, चित्र अंकन है। ये आप देख सकते हैं, ये पशुओं के चित्र अंकन है मोहरों पर, और पीछे एक गुंडी बनी होती है जो टांगने के काम आती है। तो आगे तो पशुओं के चित्र हैं और पीछे गुंडी लगी है जिससे आप उस तस्वीर को टांग सकते हैं। सिंधु लिपि का भी यहाँ पर अध्ययन आप देख रहे हैं, ये सिंधु लिपि है, धोलावीरा में मिली है। सिंधु लिपि का विश्वसनीय अध्ययन अभी तक नहीं किया जा सका, अभी तक इसको पढ़ा नहीं जा सका है। मोहरों पर अभी तक 2500 लेख उपलब्ध हो चुके हैं। मोहरों पर, मोहरों को लोगों ने पहचाना है, इतिहासकारों ने पहचाना है और 2500 लेख उपलब्ध है मोहरों पर। सत्रह अक्षर का सबसे बड़ा सत्रह अक्षर का सबसे लंबा और बड़े अक्षरों का अभिलेख धोलावीरा से मिला। ये लिपि भाव चित्रात्मक लिपि है। ठीक है, आप नीचे देखिए ये धोलावीरा सिंधु लिपि कितना? सत्रह अक्षरों का, सत्रह अक्षरों का सबसे लंबा और बड़े अक्षरों का अभिलेख है, ये धोलावीरा से मिला है और ये भाव चित्रात्मक लिपि है। ठीक है, उसके बाद देखिए विज्ञान की दृष्टि से हम कह सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में गणित की संख्याओं के लिए प्रतीक चिन्ह थे। विज्ञान की दृष्टि से हम कह सकते हैं कि गणित की संख्याओं के लिए भी प्रतीक चिन्ह थे। गुणा योग, गुणा योग जैसे संकेत देते थे। ठीक है, गुणा योग जैसे अंक गणितीय प्रक्रियाओं से यहाँ के निवासी बहुत अच्छे से परिचित थे। आप इसमें चित्र में देख सकते हैं गुणे का निशान है, योग का निशान है, तो इन चिन्हों से जो है निवासी परिचित थे। उत्खनन से ऐसे पदार्थों के अवशेष मिले जो औषधि के रूप में भी काम आए। खुदाई में कई ऐसे अवशेष मिले जो खुदाई में कई ऐसे अवशेष मिले जो औषधि के रूप में काम आते थे। कालीबंगा और लोथल, कालीबंगा आपका हनुमानगढ़ में है, लोथल आपका गुजरात में है और यहाँ से मिली है खोपड़ी के अवशेष। ठीक है, ध्यान रहेगा। कालीबंगा से प्राप्त बालक की खोपड़ी पर, कालीबंगा से जो बालक की खोपड़ी मिली है उस पर छह छेद है। कितने छेद है? छह। कालीबंगा से, कालीबंगा से जो खोपड़ी मिली है उस पर छह छेद है और लोथल से भी मिली है। इसमें कुछ छेद भर गए ऐसा प्रतीत होता है। छह छेद मिले और कुछ भर गए हैं। ये खोपड़ी की शल्य चिकित्सा के संकेत देते हैं कि खोपड़ी का ऑपरेशन किया गया है। धातु विज्ञान के तथ्यों से भी परिचित थे यहाँ के लोग। धातु की ढलाई और उपकरण निर्माण की विकसित विधि से भी परिचित थे। मोहनजोदड़ो से जो आप ऊपर देख चुके हैं नर्तकी, कांसे की नर्तकी को आपने देखा, ठीक है, ऊपर कांसे की नर्तकी जो अपन ने पढ़ी थी, ये कांसे की नर्तकी जो है ये आपकी मोहनजोदड़ो से मिली है। ठीक है, इसके बारे में भी देखिए आप, कांसे की नर्तकी जो थी मोहनजोदड़ो से मिली और महाराष्ट्र के दैमाबाद से रथ की आकृति मिली, पढ़ चुके हम, चित्र भी देखा हमने। मिट्टी के बर्तन कुम्हार के चाक पर बनाए जाते थे। वर्तमान में उसके बाद पकाने के लिए 2.1 मिट्टी की भट्टी के अवशेष मिले। तो पहले तो मिट्टी के बर्तन कुम्हार बनाता है चाक पर और उनको पकाने के लिए 2.1 मीटर की भट्टी भी मिली है। पकाने के बाद उन पर गेरू रंग करके तुलिका से काले रंग की डिज़ाइन बनाई जाती है। जो आप जानते हैं कि वर्तमान में भी अगर आप कुम्हारों को देखते हैं तो चाक पर पहले मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, उसके बाद उन्हें पकाते हैं भट्टी के अंदर और पकाने के बाद उन पर गेरू रंग पोत करके तुलिका से काले रंग की या लाल रंग की डिज़ाइन बनाई जाती है। तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि लगभग कुछ हद तक ये चीज़ें आज भी हमें हमारी संस्कृति के अंतर्गत ये देखने को मिलती है। ये सारे प्रमाण कला और विज्ञान को बताते हैं। ठीक है, कला और विज्ञान को ये सारे प्रमाण बताते हैं। इसके बाद आप देखिए, अब हम आर्थिक उपलब्धियों के बारे में पढ़ेंगे।